लास्ट फ़ले लेक्चर में हम लोगा ने फ्रेक्शनल कॉडिनेट्स की बात की थी जो कि स्पैसिफ़े करते हैं पॉजिशन आफ अनाटमिना लैटीस फॉर एक्शनल कॉडिनेट्स को इस तरह से ब्राकिट्स में शो करते हैं अब अगर मैंने शो करनी है इसकी डारेक्शन तो मैं क्या करूंगी कि ओरीजन से एक स्ट्रेट लाइन ड्राउ करेंगी इसकी तरफ जो किस पॉइंट को जॉइन करेगी तो यह जो मैंने लाइन ड्राउ किया है इस पॉइंट तक यह जो लाइन इसकी डारेक्शन के होगी 1, 1, 1 लेकिन इसके अराउंड जो है वो हम ब्राकिट्स जो है वो स्केर ब्राकिट्स यूज़ज़ करेंगे differentiate करने के लिए कि यह direction को show कर रहा है यह coordinates नहीं है so direction of our line यह होगी 111 with these brackets अब अगर मैं इसी का opposite सोचू for example मैं यह कहते हूं कि मुझे यह direction डियो ही है 111 और मैंने इसको draw करना है एक lattice के अंदर unit cell के अंदर तो मैं कैसे इसको draw करूंगी इसको मैं erase कर देती हूं अब हम देखते हैं कि मैं इस direction इसको कैसे draw करूंगी यह हमारे पास एक cubic structure है unit cell है और मैं यह कह रही हूं कि यह x-axis है यह y है और यह z-axis है अब मैंने इस point को origin ले लेती हूं अब जब मैंने 111 direction show करने तो इसका मतब है कि x-axis के long मैंने पूरा one move किया और फिर y-axis के long one और फिर z-axis के long भी one तो उसके बाद z-axis इस तरह उपर की तरफ आजएगा तो वो यह point हो गया फिर मैंने origin से एक line draw करनी है इस point की तरफ तो यह जो line है इसकी जो direction होगी that will be one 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 तो इस तरह से हम direction को show करते हैं अब हम थोड़ी practice कर लेते हैं directions को draw करते हैं कि eclatis में simple ले लेते हैं पहले one zero zero को देखते हैं कि हम इसको कैसे draw करेंगे इसको हम रेस कर देते हैं one zero zero किस तरह से होगी यह हमारे पस origin point है x-axis के long इसका मतब है one जो है वो x-axis के long है x-axis के long मैंने one move किया यह और y के long कोई movement नहीं है और z के long भी कोई movement नहीं है तो इसका मतब है यहां से लेके यहां तक एक line होगी और उसके आगे हम यह arrow head डाल देंगे तो इस line की जो direction होगी that will be one zero zero next देख लेते हैं एक और practice करते हैं zero one zero किस्ता से draw करेंगे यह हमारे पस origin है origin से मैं एक्स-axis के long कोई movement नहीं है लेकिन y के long जो है वो one है so y के long यह one है और z-axis के long भी कोई movement नहीं यह नहीं कि उपर की तरफ नहीं जाएंगे तो इसका मतब है यहां से एक मैंने arrow head टूट कर दिया इसके आगे तो यह जो line इसकी जो direction होगी that will be zero one zero अब एक और देख लेते हैं zero zero one अगर तो वो हम कैसे करेंगे again origin से हमने start किया X-axis के long कोई movement नहीं है Y के long नहीं है लेकिन Z-axis के long movement है जो के Z-axis यहां से origin से उपर की तरफ आएगा यह एक line होगी इस line के direction होगी zero zero one अच्छे यह तो बहुत basic चीजें थी directions थी I mean अब थोड़ी से अगर हम इससे थोड़ी से ज़रा देखते हैं कि अगर for example हमारे पस one one zero direction है तो इसको हम कैसे show करेंगे so one one zero है तो इसका मतलब है again origin से मैंने start किया X-axis के long में one move किया Y के long भी one और Z के long कोई नहीं है तो इसका मतलब है वो यहां पर point आया और मैं origin से फिर एक line draw करूंगी इस point तक तो यह जो line होगी origin से मैंने start करना है X-axis के long मेंने one move किया है Y के long कोई movement नहीं है लेकिन Z के long movement है जो के उपर की तरफ आजेगा Z-axis के long तो यह वाला point तो इसकी direction क्या होगी origin से मैंने एक straight line draw करनी है इस point के उपर तो यह जो line है यह जो line होगी इसकी direction होजएगी 1, 0, 1 Next हम देख लेते हैं 0, 1, 1 So 0, 1, 1 को कैसे represent करेंगे origin से मैंने start किया X-axis के long कोई movement नहीं है Y के long हमने one move किया और फिर उसके बद Z के long one move करेंगे So it means Z के long हम इदर इस तरह से इस तरह से उपर को जाएंगे और फिर मैंने origin से एक line draw करनी है जो के इस point तक आएगी तो यह जो line है इसके direction होगी 0, 1, 1 अब हम एक मसाल ले लेते हैं कि for example हमारे पास 2, 0, 0 है So 2, 0, 0 है direction तो इसको हम कैसे represent करेंगे तो 2, 0, 0 का मतलब यह है कि जब ही अगर आपके पास 2 है या 3 आज़त है कुछ है तो आप उस फ़ले number को बाहर नकाल लें तो 2 को आप मैंने बाहर नकाल लिया तो यह ज़ेगा 2 divided by 2, 1 आगे 1 and 0 divided by 2 is again 0 तो यह ज़ेगा 1, 0, 0 तो आपने देखना है again कि मेरे पास यह unit cell है जो कि क्यूब की शकल में है यह मेरे पास x है यह y है और x के along यह origin है x के along मेंने पूरा one move किया जो कि यह आजएगा ठीक है और y के along कुछ movement नहीं है और z के along में कोई movement नहीं है तो वो जो line होगी जिसकी यह direction है वो यह line होगी that will be 1, 0, 0 आप इसको 1, 0, 0 के हैं या आप इसको 2, 0, 0 के हैं यह एक ही बात है plane है और इनकी position में फरक हो सकता है लेकिन यह a की direction जो है वो show कर रहे है इसलिए हम इने कहेंगे कि यह same direction यहां या तो 2, 0, 0 है या फिर 1, 0, 0 है तो यह same directions है इनकी position में फरक हो सकता है लेकिन direction जो है वो same रहेगी इस तहरा से हम कोई और example देख लेते हैं मसाल के तोर पर हमारे पास एक direction है 0 2 2 तो इसको हम कैसे करेंगे इसमें भी again मैं 2 को बाइर निकार लेती हूं तो यह हो जाएगा मैं पस 0 0 divided by 2 is 0 2 divided by 2 1 आगे 2 divided by 2 1 तो यह आजएगा मैं पस 0 1 1 अब मैं 0 1 1 direction को draw करने के लिए क्या करूँगी origin से मैंने start किया है x axis के along मैंने कोई movement नहीं है y के along मेरी पूरी 1 है तो मैं y के along यहां से इस तरह से 1 move किया है and then zk along भी 1 है तो इस point से मैं उपर के तरफ move करूँगी इस तरह से यह हो जाएगी तो यह वो point आगे तो इसकी direction को show करने के लिए origin से मैंने एक straight line draw करनी है उस point तक यह तो यह जो है this will be 011 011 यह आप इसे कह सकते है आप इसको यह भी show कर सकते it's 022 यह same direction यह चाहे वो 011 है यह 022 है same direction है और इसी तरह next को यह और हम example ले लेते हैं मसाल के तोर पर मैं एक ले लेती हूँ 021 अब 021 है तो again इसको मैं 2 इसमें से बाइन काल लेती हूँ so 0 divided by 2 is again 0 2 divided by 2 is 1 and 1 divided by 2 is 1 by 2 अब हम इसको draw करते हैं again हमारे पस यह unit cell है start मैंने यहां origin से किया और origin से मैंने x-axis के along कोई movement नहीं है y के along y के along जो है one movement है मैं कोई color change कर लेती हूँ इसको differentiate करने के लिए okay so यह मैंने y के along जो है यह move किया one और फिर उसके बाद z के along मेरी पूरी one नहीं है half of that है तो इसका मतब है z के along मैं यहां पे यह middle तक वो point आएगा तो मैं फिर इस direction को show करने के लिए क्या करूंगी origin से मैंने एक straight, एक line draw की है उस point तक यह तो यह जो direction होगी that will be 0, 1, 1 by 2 so 0, 1, 1 by 2 या अब इसको लिख सकते हैं 0, 2, 1 यह same direction ही है अब हम एक और example consider करते हैं कि अगर मेरे पास एक direction है 1 और उसके उपर एक bar है 1 और 0 इस bar का क्या मतलब है इस bar का मतलब है कि negative, negative axis यानि कि negative side अब यहाँ पर चुके for example यह हम देखते हैं यह हमारे पास again a cube है, एक unit cell है यह जो side थी, इसको मैं कहा दे थी, this is x, this is y और यह z है अब चुके 1 के उपर बार है, तो इसका असान तरीका क्या होता है simplicity के लिए हम जिसके उपर, जिसके negative side है को consider करना है, हम उसको origin consider कर लेते हैं पहले हम origin consider कर रहे थे इस point को अब चुके मैंने यह show करना चाहरी हूँ negative side of that, तो अगर मैं इसको origin लोंगी तो इसके negative को मुझे देखने के लिए एक इससे पीछे वाले cube को देखना होगा और अगर मैं उसको consider करूंगी तो फिर system पूरा बहुत complicated हो जाएगा तो उसको simplicity के लिए हम क्या consider करते हैं तो मैं अपने origin को shift कर देती हूँ मैं अपने origin को यहाँ से shift करके इदर ले आती हूँ यह origin है जब मेरे पस यह अगर origin है तो अब मैंने उसके negative side पे move करना है तो मेरे पस यह है जो कि इस unit cell के अंदर ही side लाई करी इस side पे अच्छा अब मैंने जब यह direction शो करनी तो it means मैंने negative की तरफ move किया जो कि यह side आजेगी और उसके बाद x हो गया यह फिर y भी 1 है और y 1 पूरा यह हो जाएगा फिर मैंने line draw करनी है from the origin to that point और वो line किस तरह से होगी वो line इस तरह से होगी और यह direction इस line की direction के आजेगी 1 bar 1 0 एक और example consider कर लेते हैं for example हमारे पस एक और direction है हम draw करना चारे हैं वो है 1 0 1 bar अब अगर हमारे पास 1 bar इदर है तो again मैं अपनी origin को shift कर लेती हूँ origin को मैं shift कर लेती हूँ हमें पास यह उपर z axis था origin मैं अब यह वाला origin ले लेती हूँ क्योंकि मैंने negative side पे move करना है इसलिए अगर मेरा negative जो है वो downward हो जएगा इस unit cell के अंदर ही सबसे पहले मैंने यहां से x-axis के along move करना है 1 so x-axis के along मैंने move किया 1 तो यह 1 हो गया और फिर y के along कोई movement नहीं है लेकिन z के along जो है वो movement है वो कितनी है? z के along movement वो 1 है तो इसका मतब है वो यहां से इस तरह से 1 आएगा downward और फिर मैं एक line draw करूंगी from this origin to this point यह जो line होगी so यह जो line है इसकी direction क्या हो जाएगी 1, 0, 1 bar in square brackets के अंदर अब अगर आप यह इस table में देखें कि यह जो direction show क्यों ही है 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 1, bar, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, bar अब अगर इनको आप draw करें तो यह आप देखेंगे कि यह सारे एक जो cube है उसकी edges के उपर आ रहे है इसलिए हम इसको कहेंगे यह family of cube edges है और यह जितनी भी directions है यह एक दूसरे के equivalent है इन सारी directions को हम represent करते हैं इस तरह की bracket डाल के जिससे पूरी एक family represent होती है इस तरह की bracket में और उसके अंदर हम कोई भी direction लिखतें चाहे 1, 0, 0 लिखतें यह 0, 1, 0 लिखतें वो एक ही बात है लेकिन जब भी आप इस तरह की brackets के अंदर यह देखेंगे तो इसका मत्रब है वो basically उसकी पूरी जो equivalent directions है उनका पूरा group है तो like इस case में यह family of cube edges है इस तरह से अगर आप नीचे देखें यह जो दूसरे वाली row है इस वाली row में यह जो सारी directions मैंने लिखी हुई है इसको अगर आप draw करें तो यह सारी जो है equivalent directions है और यह भी जो group है equivalent direction का इसको हम कहेंगे family of the face diagonals क्योंकि यह face के along directions है सारी तो इनको भी show इनको भी इन सारी directions को इस तरह से represent करने की के अलावा हम इसको यह represent कर सकते हैं इस वाली bracket के अंदर जिसका मतलब यह है कि यह पूरी family को show कर रहा है next same अगर हम यह नीचे वाले जो table में अगर आप देख रहे हैं जो third one table है इसके अंदर आप देखें तो यह जो directions है सारी equivalent है और यह family of body diagonals है और इसको हम इस पूरी इस ग्रूप को basically हम इसे रिप्रेजेंट करेंगे